तर्क से आप समझ सकते हैं कि गोंड जो है वो छत्तीसगढ़ सहित भारत की सबसे बड़ी जनजाति कहलाती है। ठीक है, अधिकांश जो जनजातियां हैं उनकी उत्पत्ति गोंडों से ही हुई है, वो गोंडों की ही उपजातियां कहलाती हैं। अब बात आती है सबसे पिछड़ी जनजाति। ठीक है, सबसे पिछड़ी जनजाति कहलाती है नारायणपुर क्षेत्र में पाई जाने वाली अबूझमाड़िया जनजाति। अगर मैं छत्तीसगढ़ का एक क्विक मैप बनाऊं तो यहाँ पे है नारायणपुर। नारायणपुर को अबूझमाड़ भी कहा जाता है बेटा। और इस नारायणपुर या अबूझमाड़ में जो जनजाति पाई जाती है ये है आपका अबूझमाड़िया जनजाति। केंद्र सरकार द्वारा इस जनजाति को विशेष पिछड़ी जनजाति के दर्जा में रखा गया है। किसके द्वारा? केंद्र सरकार के द्वारा। ठीक है, और विशेष पिछड़ी जनजाति के साथ साथ ये छत्तीसगढ़ की सभी जनजातियों में सबसे पिछड़ी जनजाति कहलाती है। आज भी ये आम धारा से सबसे ज़्यादा जो है वो पृथक है। ठीक है, अब बात करते हैं सबसे साक्षर जनजाति, मतलब साक्षरता का परसेंटेज किस जनजाति में सबसे ज़्यादा है, तो वो है आपका उरांव। कारण मैं संक्षेप में बताता हूँ, जब उरांव पढ़ेंगे तो और डिटेल में चर्चा करेंगे। उरांव जनजाति सबसे साक्षर जनजाति भी है और ये वो जनजाति है जिसका सर्वाधिक धर्मांतरण हुआ है। किस धर्म में? ईसाई धर्म में। मुख्य रूप से ये जो उरांव जनजाति है, छत्तीसगढ़ में अगर बात करें, जशपुर में, रायगढ़ में, सरगुजा क्षेत्र में जो है ये जनजाति पाई जाती है। और जब यहाँ पे आपका अंग्रेज जो है आए थे, अंग्रेज़ों के द्वारा जो है आपका यहाँ पे मिशन स्कूलों की स्थापना की गई, मिशन अस्पतालों की स्थापना की गई और ईसाई धर्म का व्यापक रूप से प्रचार प्रसार किया गया। तो जो ईसाई धर्म में रूपांतरित हो जाते थे, ईसाई धर्म अपना लेते थे, उनको शिक्षा का जो है वो आपका लाभ मिलता था। मिशन स्कूलों में उनको निःशुल्क शिक्षा प्रदान की जाती थी। मिशन जो आपके चिकित्सालय होते थे, हॉस्पिटल होते थे, वहाँ पे निःशुल्क स्वास्थ्य सुविधाएँ मिलती थी और भी बहुत सारी सुविधाएँ मिलती थी। तो उरांव जो जनजाति है उसका बहुतायत में धर्मांतरण हुआ ईसाई धर्म में, और ईसाई धर्म में धर्मांतरण होने के कारण इनमें जो शिक्षा का स्तर है वो पीढ़ी दर पीढ़ी बढ़ने लगा। और बहुत सारे जो आपके शासकीय पद हैं वहाँ पे आप देखेंगे इन शासकीय पदों में उच्च पदों पर आपको उरांव जनजाति के लोग ही दिखाई देते हैं। ठीक है, एक्का, लकड़ा, तिग्गा, टोप्पो, ये सभी किसके सरनेम है? उरांव जनजाति के सरनेम है। क्यों? क्योंकि इनमें शिक्षा का स्तर क्या है आपका ज़्यादा है, इसीलिए उच्च पदों पे है। ठीक है, तो साक्षरता बढ़ने का एक कारण इनका धर्मांतरण भी है। तो याद रखिएगा, छत्तीसगढ़ की सबसे साक्षर जनजाति कौन सी है? उरांव। अब बात करते हैं सांस्कृतिक रूप से सबसे समृद्ध जनजाति कौन सी है? मुड़िया। मुड़िया जनजाति हम पढ़ेंगे जब, तो मैं आपको बताऊंगा कि मुड़िया जनजाति में विवाह के समय अलग नृत्य, जब इनके आपका युवा गृह में अलग प्रकार का नृत्य, मड़ई जो मेला होता है उसमें अलग प्रकार के नृत्य संगीत, आपका किसी व्यक्ति की मृत्यु होती है तो इसमें अलग प्रकार का नृत्य संगीत। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि संस्कृति के आधार पे ये जो आपकी जनजाति है वो बहुत समृद्ध है, विभिन्न प्रकार की इसमें सांस्कृतिक परंपराएं हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा, सांस्कृतिक दृष्टि से सबसे समृद्ध जनजाति कौन सी है? मुड़िया। अब बात करते हैं थोड़ा सा धन संपदा की दृष्टि से। आर्थिक दृष्टि से संपन्न जनजाति कहलाती है हलबा, ठीक है। हलबा जनजाति ने कृषि कार्य को अपनाया है ना। हल वाहक होने के कारण भी इनका नाम क्या पड़ता है? हलबा। हालांकि इनके नाम को लेकर के कई प्रकार के तर्क हैं, अभी मैं एक तर्क बता रहा हूं कि हल वाहक होने के कारण इनका नाम क्या पड़ता है? हलबा। और कृषि कार्य कर करके ऐसा कहा जाता है कि ये जनजाति आर्थिक दृष्टि से क्या हो गई, अन्य जनजातियों की तुलना में संपन्न हो गई। तो आर्थिक दृष्टि संपन्न जनजाति याद रखेंगे हलबा। उसके बाद बात करते हैं कि सामाजिक दृष्टि से उच्च जनजाति कौन सी है। तो सामाजिक दृष्टि से उच्च स्थान है भतरा का। भतरा भृत्य शब्द से बना है और भृत्य मतलब होता है सेवक। पूर्व काल में गोंड राजाओं की सेवा करने के कारण, ठीक है, गोंड राजाओं के भृत्य होने के कारण, उनकी सेवा करने के कारण सामाजिक दृष्टि से भतरा जनजाति का स्थान क्या है आपका? ऊंचा है। तो याद रहेगा, सबसे पिछड़ी जनजाति अबूझमाड़िया, सबसे बड़ी जनजाति गोंड, सबसे साक्षर उरांव, सांस्कृतिक दृष्टि से समृद्ध है मुड़िया, आर्थिक दृष्टि से संपन्न है हलबा और सामाजिक दृष्टि से ऊंचा स्थान किसका है? भतरा का, ठीक है। तो ये कुछ प्रमुख जनजाति हैं जिनको डायरेक्ट वन लाइन क्वेश्चन यहाँ से बनता है।